नमस्कार, welcome to the probe show, let's begin.
unsc में भारत की स्थायी सदस्यता यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत की परमानेंट मेंबरशिप के लिए jo biden ने अपना समर्थन दिया। कहा कि भारत unsc का स्थायी सदस्य होना चाहिए। ये बात विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने बताई। इन्होंने कहा कि jo biden चाहते हैं कि संयुक्त राष्ट्र में भारत को स्थायी सीट मिलनी चाहिए। आखिर ये unsc है क्या, चलिए जानते हैं। unsc un के छह प्रमुख अंगों में से एक है। यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र का गठन 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। इस समय इसके कुल 50 फाउंडिंग मेंबर थे। मतलब जिस समय un बना था इसमें 50 देशों ने अपने हस्ताक्षर किए थे। इनमें से भारत भी एक था। आज un में कुल एक सौ तिरानवे देश शामिल हैं। un के छह प्रमुख अंग हैं, इनमें से एक unsc भी है। unsc यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा का काम करता है। unsc में पांच परमानेंट मेंबर व दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं। unsc में पांच permanent member China, France, Russia, UK तथा यूएस हैं व इनके पास वीटो पावर होती है। वीटो पावर क्या होती है, अभी इसकी चर्चा आगे करेंगे। unsc के दस नॉन परमानेंट मेंबर का चुनाव हर दो साल के लिए होता है। इसमें भारत को भी नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में 2021-22 के लिए चुना गया है। आखिर unsc में भारत permanent member कैसे बनेगा? इसके लिए un के 75% मेंबर यानी un के कुल एक सौ तिरानवे मेंबर में से 75% देश भारत को permanent member बनाने के लिए अपना समर्थन दे दे तो भारत को परमानेंट मेंबरशिप मिल सकती है। ये तो केवल एक कंडीशन है, भारत को अन्य कंडीशन को भी फुलफिल करना पड़ेगा। तथा दूसरी कंडीशन ये है कि unsc के पांच परमानेंट मेंबर में से कम से कम तीन भारत के पक्ष में होने चाहिए और जो भारत को स्थायी सदस्य बनाए जाने के पक्ष में नहीं है वो भारत के खिलाफ अपना वीटो ना करे तो भारत को unsc की परमानेंट मेंबरशिप मिल जाएगी। लेकिन ये काम मुश्किल है क्योंकि china ने कहा है कि वो भारत के खिलाफ वीटो कर देगा। आखिर ये वीटो पावर है क्या? वीटो का अर्थ होता है मैं अनुमति नहीं देता। ये वीटो पावर unsc के परमानेंट मेंबर के पास होती है। un में आए किसी भी फैसले के खिलाफ इन परमानेंट मेंबर में से कोई भी वीटो कर दे तो उस फैसले को वही निरस्त कर दिया जाता है। तो china भारत के स्थायी सदस्य बनाए जाने पर वीटो करेगा तो भारत को परमानेंट मेंबरशिप नहीं मिलेगी।
क्या भारत को कभी यूएन का स्थायी सदस्य बनने का ऑफर मिला था? उत्तर है हाँ। जब 1950 के आसपास यूएस एंड china के बीच तनाव चल रहा था तो यूएस ने china को निकालने तथा भारत को शामिल करने की बात की, लेकिन उस समय भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल nehru ने यह सोचकर मना कर दिया कि कहीं इससे इंडिया और china के बीच तनाव न उत्पन्न हो जाए, तो भारत ने permanent membership ठुकरा दी। लेकिन आज भारत बहुत प्रयास कर रहा है permanent membership पाने का, क्योंकि भारत अगर ये permanent membership पा गया तो भारत बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए the probe show. धन्यवाद।